हेलो दोस्तों आईसा बिंदू की रसोई में आपका स्वागत है तो आज हम चना दाल और पालक का तड़का बनाने जा रहे हैं एकदम देशी है स्टाइल से और एकदम चटपट जो देखने में भी जितना सुन्दर है खाने में भी उतना ही स्वादिस्ट और हम आपके लिए ले कर आए हैं बहुत ही स्वादिस्ट और लाजबा चना दाल और पालक का तड़का तो हम ये प्याज लिए हैं जिसको हमने दो करके अच्छे तरीके से बारीक मेहीन काट लिया है ताकि गल जाए जल्दी हमारा प्याज ज्यादा परिसानी ना हो गल्ले में और ये हमारी लाल पालक है जिसको हमने इसको भी धुदो करके छोटे-्छोटे टुकड़े में काट लिया है और ये हमारे चना दाल है जिसको हमने रात में भीगो दिया था जो हमारे चना दाल फूल गये अब इसको वह देखें कि तौरी के से हमारे चन्न दाल ये फूल गया है對 अच्हेत नहीं है लाल खड़ा मिर्च लिए क्युए पत्ता है ये लजो ने कोटा निये हैं हम लाल मिर्च का पाउडर नहीं डालें गजिस गरं मसाला पाऊडर ! चोले जीर आप पाइडर काली मिर्श पाऊडर और हल्दी पाऊडर हमने यह वारी है सारी समागरी है चलते हैं अब इसको बनाने के प्रोसेस में हमको मसाला में लासुन भी डालना है तो तो देखिये हमने लासुन अच्छी तरीके से छील लिया है उसके बाद इसको अच्छी तरीके से कूट लिया है अब देखिए एक और चीज मेरा छूट किया था खड़ा गरम मसाला जो हमको डालना है जिससे सुगंदर स्वाधिस्ट दुनों बढ़ जाते हैं तो देखिए यह सारी हमारी समागरी है अ और हम कूकर रख दिये हैं गैस पे और गैस का फ्लेम अन कर दिये हैं हमारा कूकर अब गरम हो रहा है अब हम इसमें तेल डालेंगे अपने क्वांटिटी के हिसाब से ना ज्यादा ना कम एक लिमिट से अब डालिए देखिए यह हमारा तेल अच्छी तरीके से अब गरम हो चुका है तब इसमें पहले अपने खाड़े गरम मसाला जो है वो डाल देंगे फिर तेजबत्ता डालेंगे उसके वाद हमने यह लसुन लिया था कूट कर डाल दिये उसको हलका जल लाने के लिए और उसके बाद खड़ा लाल मिर्च है वो डाल दिये हम इतना इसलिए लि अब इसमें प्याज को डाल देने के बाद इसमें हम हम चम्मच नमक ढाल करके और इसको हम अच्छी तरीके से भी तो बंद करके सीट को लगा देंगे पर चार पांच सीटी लगवा लिए हैं ताकि हमारा प्याज गल जाए देखिए हमारा प्याज नरम हो चुका है अब हम इसको चला देंगे अब इसके बाद हम इसमें देखिए यह जो हमने पालक दो करके काट रखा था अब उस पालक को हम इसमें सारा पालक डाल देंगे और आप पालक को डालने के बाद इसको हम मिलाएंगे देखिए तरह विसे चारो तरफ हम पालक काई अ जब हमारे पालक हलका नरम हो जाए तो अमने जो ये मसाले लिये थे जिसको भिंगो दूरक अब इसको भूणको जाए अच्छी तरीकी को से बोणेगे। जाए मेसरी मशाले। अब हुआ डालने जोखें देखने लिए टो मैश्य टामाटर लिए आए ऑप हमेडा मसाला कुंसरा चम Color Champ एमेडिष में सटानी ग्यारी से अधाय करना हैं, यह वान म chuckt भूनकार करेखा यह उसको डेखों ब्रॉण दूधार ही चला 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 कर्षेछ को इसको अच्छी तरीक से rif फिर उसके बाद घटा करके इसको चलाते रहा इए नहीं की इसको ठंक करके छोड़दे देख़िए यह हमारे हल्का पानी जो पालक चुड़ता है वो हमारे पानी सुख रहा है कि कितने बहुत सी खाली है थot हमे अधे अची थो आधे शाखा है तो सब भाइं के हाई कैजिने ट्रीके से जाफमसाल ही चुछे हैं इस टो इसलिटमना डाल चैना यह जिसमें अंगरा मकंडिय करके इनको भूंचते रहे हमारा आधा मसाला तो पहले पक गया है उसके बाद हम चना डाल डाले हैं और हलका भूनेंगे देखिए दो मिनट तक चना डाल डालने के बाद दो मिनट तक हम इसको भूनेंगे देखिए हमारे मसाले 80 परसेंट तक पक चुके हैं 20 परसेंट ही बस बाक पानी चुड़ा है उसको सुखा ले और यह हम नमक लिए हैं जो मेरे कम था हम बस प्याज बलने के लिए ही नमक डाले अपने स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक फिर डाल ले और इसको मिला करके इसको भूनते रहे छोड़े नहीं नहीं तो नीचे फिर जल जाएगा तो इसमें फिर उतना स्वाद नहीं आएगा ते कि अच्छे तरीके से देखिए कितना अच्छा कळर अने लगा है जैसे जैसे भूना रहा है हमारे तड़का के लिए जो भी यह पालक औलग सारा डाले है उसको एध हमारे भूना गए हैं तो हम इसमें अपने क्वांटिटी के इसमें ततना या ज़्यादा भण कि अ कि मिला अब न मिला मिला करके देखते रहें और स्वाधनिस्वार नमक भी देख लें हम अपने क्वांटिटी के हिसाब से इसमें पानी डाले हैं देखें अब हम इसको जो कुकर का ढखन है फोल लगा करके KT लगाने के लिए तयार कर देंगे ऑर कुकर नखराकन लगा दिया, और gas का flame हम medium ही रखेंगे, gas का flame medium रखने के बाद हम इसमें 5 सीटी, कम से कम 5 सीटी लगा देंगे, 5 सीटी लगने के बाद देखिए हमने flame को off कर दिया है, और सीटी को बंद करके हम इसको 10-15 मिनाट के लिए छोड़ देंगे, ताकि हमारा इसमें से गैस निकल जाए, उसके बाद देखिए, जो अपने से गैस निकल जाए, उसके बाद हम ये कुकर खोले हैं, देखिए कितने आच्छी तरीके से हमारे तड़का बनकर रेडी है, एकतम देखने ही में ही जितना स्वातिष्टे खाने में भी उतना ही